जय हिंद दोस्तों। कल की वीडियो में जब हम लोगों ने छत्तीसगढ़ में हुए नक्सली हमले की बात करी थी, तब हमने बात करी थी संवेदनशीलता की। उस संवेदनशीलता की जो आज के इस राजनीतिक पूरे माहौल में कहीं ना कहीं खो गई है। और एक उम्मीद जो हम आम जनता से करते हैं वो तो शायद उनके अंदर है, लेकिन वही उम्मीद जब हम किसी राजनेता से करते हैं या किसी ऐसी शख्सियत से करते हैं जो थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस रखता हो, उसके अंदर से कहीं ना कहीं वो संवेदनशीलता खो चुकी है। और उस संवेदनशीलता के खोने का क्या कारण है, क्या नहीं है, इसके बारे में हम ज़्यादा नहीं सोच सकते, क्योंकि हर एक व्यक्ति की अपनी अपनी कुंठाएँ होती हैं, अपनी अपनी अपेक्षाएँ होती हैं, अपनी अपनी सोच होती है। लेकिन संवेदनशीलता एक ऐसी चीज़ है जो हर एक इंसान के अंदर होनी ही चाहिए, और अगर नहीं होती है तो कहीं ना कहीं उसकी इंसानियत पे अगर आप शक करते हैं तो उसका शक किया जाना बिल्कुल भी गलत नहीं माना जाएगा, बल्कि पूर्ण रूप से जायज़ माना जाएगा। लेकिन आज के समय में जितने तरह के लोगों से हम लोग मिलते हैं, देखते हैं, उतनी ही तरह की सोच हम लोगों को देखने के लिए मिलती है। अब चाहे आप इस नक्सली हमले जैसे जघन्य अपराध की ही क्यों ना बात कर लीजिए, पर लोग ऐसी चीज़ों के ऊपर भी अपनी घटिया सोच का प्रदर्शन करने से बिल्कुल भी नहीं चूकते। उनको ऐसा लगता है कि उनको एक मौका मिला है कि इस मौके का फ़ायदा उठाकर शायद वो अपने आप को एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा इंटेलेक्चुअल, एक पढ़े लिखे इंसान के तौर पे शायद दिखा सकते हैं, लेकिन वो ये नहीं सोचते कि वो शुतुरमुर्ग की तरह हरकत कर रहे हैं। शुतुरमुर्ग को अगर आप नहीं जानते तो ऑस्ट्रिच जो सबसे बड़ी चिड़िया होती है वो दरअसल ये करती है, जब उसको छुपना होता है तो वो ज़मीन में अपना मुंह घुसा लेती है और सोचती है कि मुझे अब कोई नहीं देख पा रहा, क्योंकि वो किसी को नहीं देख रही होती है। और हमारे जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं ना, जो बिना बिना संवेदनशीलता की जो बात करते हैं, ये लोग भी कुछ ऐसा ही काम करते हैं। ये लोग दूसरों की बेइज्जती करके सोचते हैं कि हम अपने आप को बहुत महान दिखा रहे हैं, बहुत पढ़ा लिखा दिखा रहे हैं, बहुत जागरूक दिखा रहे हैं, बहुत आगे बढ़ा हुआ दिखा रहे हैं, फॉरवर्ड इंसान दिखा रहे हैं, जबकि वो खुद की ही बेइज्जती कर रहे होते हैं, खुद को ही पूरी दुनिया के सामने नंगा कर रहे होते हैं। और आज जिस शख्सियत का मैं आपके सामने ये उदाहरण लेकर आया हूँ, इनके चेहरे पे मत जाइएगा। चेहरे पे आप जाएंगे तो ज़रूर कहीं ना कहीं आप खो जाएंगे, क्योंकि चेहरे काफ़ी कुछ कह देते हैं लेकिन उससे भी ज़्यादा चीज़ें छुपा लेते हैं। और वैसे भी आजकल तो मेकअप का ज़माना है। तो इसी तरह की एक खबर सामने आई है। हेडिंग से आप ज़रा सुनेंगे तो आपको हेडिंग सुन के ही आपको चौंका चौंकना जायज़ लगेगा आपको कि वेतन लेते थे, ड्यूटी के दौरान मर गए, उन्हें शहीद क्यों कहें। Assam की लेखिका का फेसबुक पोस्ट दर्ज हुआ देशद्रोह का केस। जाहिर सी बात है, ऐसी चीज़ के ऊपर देशद्रोह का केस होना बनता भी है। अब खबर कुछ ऐसी है कि छत्तीसगढ़ में नक्सली हमले में 22 जवानों के बलिदान होने के बाद Assam की एक लेखिका को उसके फेसबुक पोस्ट के कारण गुवाहाटी में गिरफ्तार किया गया। अड़तीस साल की शिखा शर्मा, मतलब शिखा शर्मा नाम की लेखिका को गुवाहाटी पुलिस ने देशद्रोह की धारा के तहत हिरासत में लिया। पुलिस का कहना है कि उन्हें कल कोर्ट में पेश किया जाएगा। गुवाहाटी पुलिस कमिश्नर मुन्ना प्रसाद गुप्ता ने कहा कि गुवाहाटी की लेखिका शिखा शर्मा के विरुद्ध आईपीसी की 124 ए धारा समेत विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज किया गया है। बता दें कि शर्मा सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव हैं और कथित तौर पर उन्होंने सोमवार को बलिदान हुए जवानों के बारे में लिखा कि वेतनभोगी पेशेवर जो अपनी ड्यूटी के दौरान मरे उन्हें शहीद नहीं कहा जा सकता। इस तर्क से तो अगर विद्युत विभाग में कोई वर्कर करंट लगने से मरता है तो उसे भी शहीद कहा जाना चाहिए। मीडिया इसे लोगों की भावना मत बनाओ। मतलब यहाँ पे इन्होंने ये कहा था कि जो लोग नक्सली हमले में जिन लोगों ने अपनी जान दी है, देश के लिए शहादत दी है, जिसको पूरा देश बलिदान कह रहा है और सभी लोग उसके ऊपर अपना एक एक सिंपथी दिखा रहे हैं कि नहीं जो भी हुआ है गलत हुआ है, उस एक बड़े हादसे को ये जो मोहतरमा है ये कह रही हैं कि वो सभी लोग तो वेतन भोगी थे और अपनी ड्यूटी कर रहे थे। ऐसे में अगर कोई व्यक्ति अपनी ड्यूटी करते हुए मृत्यु को प्राप्त करता है तो उसे शहीद नहीं कहा जाना चाहिए। और अगर यही हिसाब रखते हैं तो विद्युत विभाग का अगर कोई कर्मचारी करंट लगने से जिसकी मृत्यु हो जाती है तो उसे भी शहीद कहा जाना चाहिए। इस तरह की बात ये मोहतरमा करती हुई दिखाई दे रही हैं और उनकी इसी बात से उनकी सोच भी जाहिर की जा रही है। मतलब ये वही लोग होते हैं जो, क्योंकि हम काम वाली बाई को काम करने के पैसे देते हैं घर पे खाना बनाने के, तो ये वही लोग होते हैं जो अपने माता पिता को भी अपनी देखभाल करने के, अपने आप को खाना खिलाने के पैसे देने के बारे में सोच सकते हैं या उनकी देखभाल करें तो उनसे भी पैसे लेने की सोच सकते हैं। ये इस तरह की घटिया मानसिकता के गिरे हुए लोग होते हैं जो इस तरह की बात करते हैं। हालांकि जिस तरह से इनके खिलाफ तुरंत एक्शन लिया गया, इंडियन एक्सप्रेस पे भी ये खबर छपी है, जिस तरीके से पूरा त्वरित एक्शन लिया गया इनके खिलाफ वो वाकई में काबिल तारीफ़ है, क्योंकि ऐसे लोगों को जितना जल्दी सबक सिखाया जाए उतना ही ज़्यादा ठीक होता है। Assam की लेखिका के इस पोस्ट का ऑनलाइन बहुत विरोध हुआ। सोमवार को गुवाहाटी हाईकोर्ट के दो वकील उमी डेका बरुआ और कंकना गोस्वामी ने विरुद्ध ने उनके विरुद्ध डिसपुर थाने में एफआईआर दर्ज करवाई। इसमें कहा गया ये हमारे सैनिकों के सम्मान में पूरी तरह से अपमानजनक है और इस तरह की भद्दी टिप्पणी न केवल हमारे जवानों के बलिदान को कम करती है बल्कि राष्ट्र भावना और उसकी पवित्रता पर एक मौखिक हमला भी करती है। शिकायतकर्ताओं ने अपनी याचिका में लेखिका के विरुद्ध सख्त से सख्त कार्रवाई का अनुरोध किया। वहीं शर्मा ने सोमवार रात इस मुद्दे पर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा, क्या मेरी बात को गलत लेना मानसिक प्रताड़ना नहीं हुई? क्या मेरे खिलाफ फर्जी फर्जी प्रोपेगेंडा चलाना कानून के तहत आता है? आखिर हत्या और रेप की धमकी के मामले में जो मैंने शिकायत की थी उसके बारे में कोई जांच अभी तक क्यों नहीं हुई? इंडियन एक्सप्रेस के अनुसार इस मामले पर Dispur police station OC Prafulla Kumar Das ने जानकारी देते हुए बताया कि मामले में शिकायत के आधार पर गिरफ्तारी हो गई है। आरोपित लेखिका थी। आ, इसके अलावा उनके फेसबुक प्रोफाइल से पता चला है कि वो ऑल इंडिया रेडियो की आर्टिस्ट भी रह चुकी हैं। अक्टूबर में पिछले साल सरकार विरोधी टिप्पणी करने पर उन्हें कथित तौर पर रेप की धमकियां मिली थी। गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ के बस्तर डिवीजन के बीजापुर जिले में नक्सलियों के साथ मुठभेड़ में चार अप्रैल को बाईस जवान बलिदान हुए थे। नक्सलियों ने शनिवार को घेर कर सात सौ जवानों पर हमला किया था। घटनास्थल से एक वीडियो भी आया था जिसमें बीस जवानों को के शव मौके पर ही दिखाई पड़ रहे थे। इस हमले के बाद सीआरपीएफ के डीजी ने एनकाउंटर में बारह से पंद्रह नक्सलियों को मार गिराए जाने की बात कही थी, साथ ही बीस के घायल होने का दावा भी किया था। ये जो पूरी खबर थी, ये पूरी खबर सामने आने के बाद से कई लोगों ने इस तरह की जो घटिया टिप्पणियों की हम लोग बात कर रहे हैं लगातार, वो टिप्पणियाँ करी थी और उन टिप्पणियों के कारण ही देखिए क्या होता है बेसिकली, आप और हम, मान लीजिए कि भैया हम लोग समझदार लोग हैं, अगर हम लोग किसी एक ऐसी जगह पे खड़े होकर बात कर रहे हैं जहाँ पे चार पांच लोग हैं, आपस में बात कर रहे हैं, अपनी बात सामने वाले के सामने रख रहे हैं, सामने वाले की बात खुद समझ रहे हैं, ऐसे में वहाँ पे कोई ऐसा शख्स आता है या ऐसा कोई बालक आता है या बच्चा आता है जो कि इन सब चीज़ों के बारे में अभी अपनी राय डेवलप नहीं कर पाया है, और जब वो इस तरह की घटिया मानसिकता वाले लोगों की बात सुनता है, जैसा कि कई बार जे एन यू से भी बाहर आती रहती हैं बातें, तो उनके दिमाग पे क्या असर पड़ता है, सबसे ज़्यादा सोचने वाली बात ये है। क्योंकि अगर हम लोग आज के परिवेश में देखें तो फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडा चलाने वाली न्यूज़ इतनी सारी हो चुकी हैं कि आप ये समझना ही मुश्किल हो चुका है आज की डेट में कि कौन सी चीज़ सही है और कौन सी चीज़ गलत है। अगर आप इस चीज़ के बीच में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप फेक न्यूज़ के जाल में ज़रूर फंस जाएंगे। ऐसे में हमको ये चाहिए और हमारे घर वालों को ये चाहिए, ख़ास तौर पे जो हमारे घर में बड़े बुज़ुर्ग हैं उन लोगों को चाहिए कि ऐसी खबरों से हमारे घर के वो लोग जो कि सरोकार नहीं रखते हैं राजनीति की बातों से या इस तरह की बातों से, उनको ज़रूर अवगत कराएं। क्योंकि ऐसे में होगा ही कि अगर आपको घर से सही जानकारी मिल जाएगी तो बाहर अगर कोई व्यक्ति आपको इस तरह की फालतू घटिया दकियानूसी दलीलें देकर बात करेगा तो आपको ये चीज़ समझ में आ पाएगी कि भैया ये इंसान जो है गलत बात कर रहा है। देखिए मैं अपनी पर्सनल बात बताऊं तो ऐसा कोई जब कोई शख्स मुझे बाहर मिलता है तो मैं उससे एक बार बोलता हूँ कि नहीं आप देखिए जो आप, आप जो बात बोल रहे हैं वो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत गलत है और थोड़ी मतलब कॉन्ट्रडिक्टरी बात है, मतलब पूरी तरीके से आप सही बात नहीं बोल रहे हैं। और जैसे ही मुझे लगता है कि वो व्यक्ति बहस के मूड में आ चुका है या मुझसे और ज़्यादा बहस करेगा, मुंह चलाएगा, फालतू की बातें करेगा, मैं वहीं हाथ जोड़ के उससे कहता हूँ भाई साहब आप महान हैं, आप ज़्यादा बुद्धिमान हैं। क्योंकि ऐसे व्यक्ति से आप बहस नहीं कर सकते। आप उनके लेवल पे गिरेंगे तो वो आपको कीचड़ में गिरा गिरा के मारेगा, क्योंकि वो आपके लेवल पे आ नहीं सकता, तो आपको ही उसके लेवल पे जाना पड़ेगा, और ये होता भी है। तो इसीलिए ऐसे लोगों से बहस करने से कोई मतलब नहीं है। बस ये कर सकते हैं कि जिन लोगों को आप समझ दे सकते हैं उन लोगों को चीज़ें समझाएं, बताएं, दिखाएं कि भाई ये चीज़ें इस तरीके से हुई हैं और ये क्यों गलत हुआ है। बस उम्मीद करता हूँ जो बात मैं आप लोगों को समझाना चाहता था वो आप तक पहुँच पाई होगी। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।